अकबर के दरबार में तानसेन बैठा करते थे। तो तानसेन का नाम आप सब लोग सुने हैं। बताया जाता है तानसेन में ऐसी योग्यता थी कि संगीत के माध्यम से ही वर्षा करा दे, संगीत के माध्यम से ही दीपक जला दे। अकबर ने कहा, तानसेन तुम इतना गजब का गाते हो, तुम्हारे गुरुजी कौन है? तानसेन ने कहा, हुजूर वे हैं स्वामी हरिदास, वृंदावन में रहते हैं। आप में से यदि कोई वृंदावन गया हो तो निधि वन, वहां आज भी स्वामी हरिदास की समाधि है। बताया जाता है कि राधा जी की महासखी ललिता सखी के अवतार थे। अकबर ने कहा, उनको हमारे दरबार में बुलाओ। तानसेन ने कहा, हुजूर वे नहीं आएंगे, वे सन्यासी हैं, उनके लिए राजा और रंक दोनों एक जैसे हैं। आप यदि उनका दर्शन करना चाहते हैं, आपको वृंदावन जाना होगा। अकबर ने स्वीकार किया, भाई मेरे मंत्री तानसेन के गुरु तो जरूर जाके दर्शन करें। अकबर भेष बदल कर तानसेन के साथ निकला। जब वे वृंदावन में गुरुजी के यहां पहुंचे, अब कैसे कहें कि गुरुजी कुछ सुनाओ इनको। तानसेन तानपुरा लेके गाने लगा और जानबूझ के गलती करता था। शिक्षा के लिए स्वामी हरिदास ने तानपुरा लिया और कहा, बेटा ऐसे नहीं, मैं बताता हूं कैसे गाया जाता। तो वे जब गाने लगे, अकबर को सुनने का अवसर प्राप्त हुआ। जब वे वहां से निकले, अकबर ने कहा, तानसेन तुम्हारे गुरुजी जैसा गाते हैं, तुम ऐसा क्यों नहीं गा सकते? अब और सुपीरियर संगीत कला सुन ली तो कहते हैं कि वे तुमसे श्रेष्ठ कैसे गा लेते। तानसेन ने बहुत विद्वत्तापूर्ण उत्तर दिया, जिसमें कर्मयोग का दृष्टिकोण भी आ गया। तानसेन ने कहा, हुजूर कारण तो आपको स्पष्ट होना चाहिए था, मैं गाता हूं हिंदुस्तान के बादशाह के लिए।
मेरी जो प्रेरणा है वो तो रुपए पैसे हैं। हिंदुस्तान के बादशाह संतुष्ट हो जाए तो मुझे थोड़ा सा धन मिल जाएगा, रहने के लिए स्थान मिलेगा, सम्मान मिलेगा। और गुरुजी गाते हैं विश्व के बादशाह की खुशी के लिए, भगवान की खुशी के लिए। तो उनके अंदर जो प्रेरणा है ये मेरे अंदर कहाँ हो सकती है। अर्थात भक्ति का मतलब ये नहीं कि हम अपनी योग्यता को छोड़ दें। जो आपकी योग्यता है, जो आपने विद्वत्ता संसार में प्राप्त की है, जो आपके पास कला है, उसको आप भगवान की सेवा में लगाएं। उसी संगीत से, उसी नृत्य से, उसी लिखनी से आप भगवान को संतुष्ट करें। तो श्री कृष्ण का जो उपदेश है कि हर कर्म से अर्जुन मेरी ही भक्ति करो, वो सार्थक होगा।